हेलो फ्रेंड्स, Class 12 के बच्चों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें आपसे हम कुछ बात करेंगे कि कैसे आप अपने accounts में इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। देखिए, जनरली होता क्या है, आपको अकाउंट समझ में आता है, आपका मन करता है, लेकिन आपके नंबर नहीं आते और उसके बहुत सारे कारण होते हैं। सबसे पहला कारण ये होता है कि आपका पेपर पूरा नहीं हो पाता क्योंकि आपकी स्पीड स्लो होती है, जो एक सबसे बड़ा रीज़न है। दूसरा, कई बार होता है कि बच्चे जनरली बहुत अच्छा प्रिपेयर करके जाते हैं, एग्जाम देखते के साथ एकदम गुल हो जाता है सारा मामला। तो ऐसा क्यों होता है, क्या चीज़ें हम कर सकते हैं कि जिससे हमारा accounts का परफॉर्मेंस इंक्रीज हो, और अगर हम 100 में से 100 लाने की चाह रखते हैं और हम एवरेज स्टूडेंट भी हैं तो भी हम अपने उस मिशन को पूरा कर पाए। तो यहाँ पे 8 बातें मैं आपको बताऊंगा और अगर आपने आज से उनको इम्प्लीमेंट कर दिया तो डेफिनेटली आप इस चीज़ को अचीव कर पाएंगे। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ जो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स गलती करते हैं वो क्या करते हैं, राइटिंग में प्रैक्टिस नहीं करते। आपको आज से एक टारगेट बनाना है कि डेली कम से कम 5 क्वेश्चंस, मिनिमम 5, ऊपर आपकी हार्दिक इच्छा है, कम से कम 5 क्वेश्चन आपको डेली राइटिंग में प्रैक्टिस करने हैं। और ये कौन से क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन, 3-4 नंबर वाले, ये नहीं कि आपने न्यू रेशो ओल्ड रेशो निकाल दी। कम से कम डेली 5 क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस में करने हैं। आप एक ये बना लीजिए, आप पढ़िए बेशक 30-35 क्वेश्चन डेली, लेकिन कम से कम 5 क्वेश्चन जो भी चैप्टर आप कर रहे हैं डेली आपको प्रैक्टिस करने ही करने हैं। सेकंड बात ध्यान रखिए कि जो भी आप accounts पढ़ रहे हैं उसका कंसाइज नोट्स बनाइए। कंसाइज नोट्स मतलब सपोज आपने, बड़ा सिंपल है, एडमिशन ऑफ पार्टनर किया, उसमें आज आपने सारा रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना सीखा कि रिवैल्यूएशन अकाउंट कैसे बनता है, आपने ट्यूशन में सीखा, हमारी वीडियो से सीखा, स्कूल में सीखा, कहीं पे भी सीखा। तो आपको क्या करना है, एक सेपरेट अपना रजिस्टर मेंटेन करके चलना है जिसमें आज जो भी आपको टीचर ने 1 घंटे में रिवैल्यूएशन अकाउंट में बताया, आपने अपने वर्ड्स में बड़े सिंपल से कंसाइज नोट्स बनाए कि रिवैल्यूएशन अकाउंट बताया था जिसके अंदर डेबिट के अंदर क्या-क्या आता है, क्रेडिट के अंदर क्या-क्या आता है। मतलब आपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अपना एक सेपरेट रजिस्टर बनाना है जिसमें आपके खुद के शॉर्ट नोट्स होने चाहिए। और ये नहीं है कि उसे बनाकर छोड़ दिया, उसको कीप रिवाइजिंग। जो भी आप अपना रजिस्टर मेंटेन कर रहे हैं उसको कम से कम हफ्ते में 2 बार रिवाइज जरूर करना है अपनी कंसाइज समरी को। अब इससे फायदा क्या होगा, अगर आपने पहली 3 एक्टिविटीज करना शुरू कर दिया ना, तो इससे सबसे बड़ा फायदा होगा, फर्स्ट वाले पॉइंट से आपका जो पेपर छूटता है ना वो एकदम खत्म हो जाएगा, आप पेपर ऑन टाइम कंप्लीट कर पाएंगे। और ये नहीं होगा एक ही बार में हो जाएगा। अगर आप इस एक्टिविटी को 20 से 25 दिन फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप देखेंगे कि अगर आपका पेपर 20 नंबर का छूटता था तो 5 नंबर का छूट रहा है, और उसको आप रेगुलर चीज को अप्लाई करेंगे तो आपका पेपर बिल्कुल ही नहीं छूटेगा। सेकेंड और थर्ड एक्टिविटी करने से क्या होगा, जनरली जो बच्चों को कॉन्सेप्ट याद नहीं आते हैं एग्जाम के अंदर उसमें दिक्कत नहीं आएगी, और वो क्वेश्चन देख के एकदम दिमाग में क्लिक करेगा उनके कि हाँ ये पॉइंट है, इस पे हमें टीचर ने ये बात बताई थी। तो ये 3 चीजें आपको करनी है सबसे पहले। उसके बाद जो भी आप क्वेश्चन करें उसके प्रॉपर फॉर्मेट्स बनाएं। ये एक वन ऑफ द रीजन होता है कि आपको एग्जाम में इरिटेशन होती है। आप जब प्रैक्टिस करते हैं आप प्रॉपर फॉर्मेट्स बनाते नहीं हैं, सीधे प्रॉपर फॉर्मेट्स बनते हैं आपके एग्जाम में, और जब वो आप प्रॉपर फॉर्मेट वहाँ बनाना शुरू करते हैं आपको इरिटेशन होती है, इरिटेशन से कहीं ना कहीं आपको गुस्सा आता है और गुस्सा आता है तो आपका पेपर छूटता है। तो ये चीज़ें गलत है। आप अपनी प्रैक्टिस का ही पार्ट बनाएं, जो भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं प्रॉपर फॉर्मेट्स बनाएं यूजिंग द पेंसिल। समझ में आई बात? पांचवी चीज, कोशिश करिए जल्दी से जल्दी आपका सिलेबस हो जाए, हद मार के 30 सितंबर, और डिले होता है तो 15 अक्टूबर तक आप अपना सिलेबस पूरा करें, including of the project work. आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए और आप डेली बेसिस पे पढ़ें तो ये कोई बड़ी बात नहीं। टेस्ट जरूर देने। देखो एक चीज बताता हूं मैं आपको, आप कोई भी हमारी हेल्थ प्रॉब्लम होती है, आप डॉक्टर पे जाते हैं तो डॉक्टर क्या करता है, डायग्नोस करता है, फीवर चेक करता है या कुछ ज़्यादा लगता है तो टेस्ट लिखता है। तो देखिए टेस्ट से पता लगता है बीमारी का है। Let us take an example, आपने टेस्ट पेपर नहीं दिया क्योंकि आपको लगता था आपका प्रिपरेशन अच्छी नहीं है, रिजल्ट नहीं आएगा। डोंट वरी अबाउट दैट कि रिजल्ट क्या आएगा। आप टेस्ट देंगे, मैं कह रहा हूँ आपके 50 में से 7 नंबर आए, 10 नंबर आए, at least you will come to know कि एग्जैक्टली आपका प्रॉब्लम कहाँ पे चल रहा है। टेस्ट से कभी मत घबराओ। जो बच्चा टेस्ट को गले लगाएगा इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि उसके मार्क्स कितने आ रहे हैं, वो हमेशा सक्सेसफुल होगा। और मैंने पर्सनल ओपिनियन आपको बता रहा हूँ 10 साल के टीचिंग एक्सपीरियंस से कि जो बच्चा टेस्ट देता है ना, हमेशा उसके फाइनल्स में मैंने देखा जिस बच्चे ने पूरे साल टेस्ट दिया उसके कभी 90 से नीचे आते ही नहीं, और जो बच्चा टेस्ट देने में घबराता है ना, हमेशा वो Accounts के पेपर में मरता है। तो टेस्ट आपको जरूर देना है, चाहे स्कूल का टेस्ट हो, ट्यूशन का टेस्ट हो या हमारा टेस्ट हो। और एक काम और करो, अगर टेस्ट के लिए कॉन्फिडेंस चाहिए, डेली एक अपना सेल्फ टेस्ट लिया करो। ये क्या होता है sir, let us take an example, आपके स्कूल के अंदर चैप्टर चल रहा है इस समय एडमिशन ऑफ पार्टनर, और उसके अंदर आज आपको कोई चीज सिखाई गई, आपने घर आए उसकी रिवीजन करी व्हाटसोएवर। आप जब आप Accounts पूरा खत्म कर लो, 5-7 मिनट का ब्रेक लो, रैंडम बेसिस पे कोई एक क्वेश्चन उठाओ, कोई भी जो आपका मन करे, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करके उठा लो, ठीक है। और जो क्वेश्चन सिलेक्ट हो आपको वो सॉल्व करना है। उसके बाद वो क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आपको उसको चेक करना है कि आप उसे सही से सॉल्व कर पाए या नहीं कर पाए। This will give you a confidence. ये जो सेल्फ टेस्ट लेना शुरू करोगे ना, देखो सीधी सी बात है, सेल्फ टेस्ट सिर्फ तुम्हारे तक है और किसी को नहीं पता। चलो स्कूल टेस्ट हो गए, हमारे टेस्ट हो गए, दुनिया को पता लगेंगे, लेकिन सेल्फ टेस्ट तो खुद के हैं। डेली एक क्वेश्चन का सेल्फ टेस्ट लेना शुरू करो, बिलीव मी इतना कॉन्फिडेंस आएगा कि मजा आ जाएगा आपको, और आप कहोगे कि हाँ सर इस सेल्फ टेस्ट से बहुत ज़्यादा फायदा मिला। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए जब आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे होते हैं बुक में से, सपोज मैं एक जनरली देखता हूँ कि फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप है और बच्चे ने उसके 100 क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, ठीक है। एग्जाम टाइम पे या यूनिट टेस्ट के टाइम पे या प्री बोर्ड के टाइम पे कभी भी आप ये 100 क्वेश्चन रिवाइज नहीं कर पाओगे। तो 100 क्वेश्चन प्रैक्टिस किए बहुत अच्छी बात है।
लेकिन आप क्या करें, सपोज इसमें से 10 क्वेश्चन ऐसे थे जिसके अंदर एक एक पॉइंट ऐसा था जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था, तो ये जो पॉइंट्स है ना जो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे, जिसको आप एक बार में सॉल्व नहीं कर पाए, उसको हाईलाइटर यूज करो, हाईलाइट कर दो कि अगली बार आपको वो 100 क्वेश्चन नहीं करने, वो जो 10 क्वेश्चन में एक एक पॉइंट है ना, सिर्फ आपको वो पढ़ना है कि उसकी एडजस्टमेंट क्या है, उसका क्या इंपैक्ट आया था, उसकी एंट्री क्या है, सिर्फ वही रिवाइज करनी है और कुछ नहीं करना, क्योंकि बाकी तो आपने सारा एक बार में पहले ही कर लिया था। तो ये 8 बातें अगर आप Accounts के अंदर फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपका रिजल्ट बहुत ड्रास्टिकली इंप्रूव होगा। और अगर अभी तक आपने ट्वेल्थ Accounts की पढ़ाई नहीं शुरू करी तो मत घबराइए, नीचे आपको लिंक दिया है, वहां पे जाइए, हमारा ट्वेल्थ Accounts का कोर्स है, उसको आप परचेज करिए, प्रॉपर नोट्स बनाइए। बहुत सिंपली अगर आप तरीके से करते हैं पूरे 20 से 25 दिन में आप अपना Accounts का सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं और तरीके से जो आपका टारगेट है उसको आप अचीव कर पाएंगे।